हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम क्लर्क का question paper सॉल्व करेंगे जो अभी हुआ है 29 ऑफ अगस्त, पोस्ट कोड था 887। ये वीडियो का पार्ट 2 है। पार्ट 1 में हम 30 क्वेश्चंस पहले ही सॉल्व कर चुके हैं with the great and detailed explanation, और अराउंड वहाँ पर आपके 50 टू 70 क्वेश्चंस बनेंगे क्योंकि मैंने वहाँ पर ऑप्शंस को भी एक्सप्लेन किया है कि इससे क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। वो कई बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं और आगे भी चांसेस है कि वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आप उस वीडियो को भी रेफ़र कर सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा thirty first question, the most suitable soil for the production of cotton. आपको बताना है कपास के उत्पादन के लिए सबसे उपयुक्त या अच्छी मृदा कौन सी है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए, ब्लैक सॉइल। देखिए ब्लैक सॉइल की अगर हम बात करें तो इसमें नाइट्रोजन बहुत कम होती है, आपका जो फास्फोरस होता है वो भी कम होता है और आपका जो ऑर्गेनिक मैटर्स होते हैं वो भी कम होते हैं। जनरली ये हमारे महाराष्ट्र में पाई जाती है, या आपके जो गुजरात हो गया या आपका मध्य प्रदेश हो गया, या इन एरियाज़ में ये ब्लैक सॉइल पाई जाती है। अगर आप बात करें एलुवियल सॉइल की, ऑप्शन जो हमारा बी है, एलुवियल सॉइल को हम रिवराइन सॉइल भी बोलते हैं, रिवराइन सॉइल भी कहते हैं। ये जनरली आपकी जो इरिगेशन सिस्टम में यूज़ होती है, जो आपके कैनल्स हो गए उनके लिए यूज़ होती है। और अगर आप फसलों की बात करें तो इसमें आप राइस, वीट, शुगर केन, आपका जो टोबैको है, पल्सेस हैं, जूट, मेज़, इनकी खेती के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर आप बात करें लो, लोमी सॉइल की, तो ये हमारी जनरली टोमेटो या पेपर्स या अनियन, इनकी खेती के लिए अच्छी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which is an abiotic component of environment. आपको बताना है इनमें से कौन सा एक पर्यावरण का अजैव घटक है। सबसे पहले बात करते हैं कि अबायोटिक कंपोनेंट क्या होते हैं। अबायोटिक कंपोनेंट क्या होते हैं कि जो नॉन लिविंग है, ठीक है, तो ग्रीन प्लांट्स तो लिविंग है, आपके डिकम्पोजर भी लिविंग है, बट जो आपकी ग्रेविटी है, जो मोस्ट सूटेबल है, इसका जो आंसर है वो ग्रेविटी ही है, क्योंकि ग्रेविटी आपकी नॉन लिविंग है, तो आपका एबायोटिक कंपोनेंट ऑफ एनवायरनमेंट भी यही होगा। जैसे आपका एबायोटिक में आप क्या लिख सकते हैं, जैसे आपका टेम्परेचर हो गया, आपकी सनलाइट हो गया, तो ये आपके एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the concept of, next question है आपका the concept of survival of the fittest was first advocated by. आपको बताना है कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट इसका सबसे पहले अवधारणा किसने दिया था। तो जिसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, डार्विन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The red data book provides an account of, आपने बताना है जो हमारी रेड डाटा बुक होती है वो किसके बारे में विवरण देती है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option C, endangered plants and animals. Option C is the right answer. Next question है हमारा, which vitamin can't be drawn from any vegetable. आपको बताना है हम किस विटामिन को सब्जियों से अलग नहीं कर सकते। आपका option C is the right answer, vitamin D. क्योंकि देखिए जनरली विटामिन डी आपकी वेजिटेबल्स में नहीं होती है, विटामिन डी हमें सनलाइट से मिलती है। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं आप विटामिन्स की, तो देखते हैं सबसे पहले जो हमारा विटामिन का कॉन्सेप्ट दिया था वो हमारा कैसिमर फंक। अगर आप विटामिन की बात करें तो हमारे जो कैसिमर फंक थे, कैसिमर फंक, आप फंक भी याद कर सकते हैं। कैसिमर फंक ने विटामिन का सबसे पहले कॉन्सेप्ट दिया था। अब थोड़ी बात करते हैं कि विटामिन्स के बारे में जान लेते हैं। जो हमारी विटामिन ए है, विटामिन हमारी जो ए है उसका जो केमिकल नेम है उसे कहते हैं हम रेटिनॉल, रेटिनॉल। और जो रेटिनॉल से अगर विटामिन ए की कमी होती है तो हमें नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, और ये हमारी फैट सॉल्यूबल विटामिन है, फैट सॉल्यूबल। अब बात करते हैं हम अपनी विटामिन बी की। तो विटामिन बी, बी वन जो हमें होती है उसे कहते हैं हम, किसका केमिकल नेम है हमारा thiamine. Thiamine is the chemical name of vitamin B. अगर आप बात करते हैं विटामिन बी टू की, बी टू को बोलते हैं हम रिबो, रिबोफ्लेविन, याद कर सकते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं। और आपकी जो विटामिन बी थ्री है इसे कहते हैं हम नाइसिन या नियासिन, जिस जो भी कहें आप, N I A C I N. और आपकी अगर हम बात करें जो हमारा पेलेग्रा डिजीज़ होता है उससे हमें विटामिन बी थ्री सेव करती है। अगर आप बात करते हैं विटामिन सी की, तो विटामिन सी का जो केमिकल नेम है वह हमारा एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक एसिड। और विटामिन सी जो जनरली होती है आपके जो खट्टे पदार्थ होते हैं उनमें पाई जाती है, जैसे आपका नींबू हो गया, आपका संतरा हो गया, कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और बात करते हैं हम विटामिन डी के बारे में, तो जो विटामिन डी, इसमें जो हमारा विटामिन डी में डी टू होती है उसका नाम होता है एर्गो कैल्सीफेरोल, एर्गो कैल्सीफेरॉल। एंड जो विटामिन डी थ्री होती है हमारी, विटामिन डी थ्री उसे कहते हैं हम कॉले कैल्सीफेरॉल, कॉले कैल्सीफेरॉल। समटाइम आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी जो फैट सॉल्यूबल विटामिन है वो कौन सी है। अगर आपकी फैट सॉल्यूबल अगर हम बात करें तो ये होती है हमारी ए डी ई के। आप ये याद रख सकते हैं, हमारी ए डी ई के आपके फैट सॉल्यूबल विटामिन है। और वाटर सॉल्यूबल ये भी पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है। विटामिन बी एंड सी आपकी वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स हैं। और आपकी जो विटामिन बी सी है, आप इनको अपनी बॉडी में स्टोर नहीं कर सकते। आपके जैसे आपका सिक्रीशन होता है या आपका आप जैसे ही अपना डिस्चार्ज करते हो तो उसी के थ्रू ये निकल जाता है। और अगर आप, अगर आपसे पूछा जाए कि अगर आप किस विटामिन की ओवरडोज से आपका लीवर डैमेज हो सकता है, तो उसका आंसर है option sorry B three. B three is the vitamin जिसका ओवरडोज से आपका लीवर डैमेज हो सकता है। तो ये था कुछ विटामिन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन। देखिए बार बार पूछे जाते हैं और आपको ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाइल इज सिक्रेटेड बाय। आपको बताना जो पित्त स्रावित होता है आपको किस जगह से होता है, ये आपको बताना है। देखिए क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो जिसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी लीवर। इसे कई बार हम ऐसे कहते हैं कि बाइल जूस भी पूछ लिया जाता है कि क्वेश्चन वही है कि bile juice is secreted by, तो ऑप्शन होगा ऑप्शन बी लीवर। और जो स्टोर होता है वो हमारा गॉल ब्लैडर में होता है, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। और एक क्वेश्चन पूछा जाता पूछा जाता है कि आपसे कि आपका जो इंसुलिन है वो कहाँ से निकलता है, तो हमारा निकलता है पैनक्रियाज से। नेक्स्ट क्वेश्चन है शेविंग मिरर इज, आपको बताना जो हमारा शेविंग का शीशा होता है वो कौन सा होता है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी कंकेव मिरर। देखिए क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है तो आप प्लीज़ इसे नोट डाउन कर लीजिए। और ये क्यों यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसमें आपको जो इमेजेस हैं वो मैग्नीफाइड या आपको थोड़ी बड़ी इमेजेस दिखती हैं, इसलिए ही आपका शेविंग मिरर जो हमारा कॉन्केव मिरर होता है। अगर बात करें आप कॉन्वेक्स की, तो जो आपके रेयर व्यू देखने के लिए जो व्हीकल्स में जो आपके साइड मिरर्स होते हैं वो हमारे कॉन्वेक्स मिरर के ये कॉन्वेक्स मिरर होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो optical fibres work on which principle of light. आपको बताना जो ऑप्टिकल फाइबर होते हैं हमारे वो किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है option C total internal reflection, जिसे हम टी आई आर भी कहते हैं। आपने देखा होगा कि अगर आप गांव में रहते हैं या शहरों में रहते हैं तो आप देखा होगा कि ग्राउंडेड केबल्स बिछाई जाती हैं आजकल नेटवर्किंग के लिए या आपके नेटवर्क के लिए। तो ये हमारा उसमें यही फिनोमेना होता है, वही हमारे ऑप्टिकल फाइबर्स बिछाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं। Rise of oil in a wick is due to, आपको बताना है कि जो हमारा बाती में जो तेल चढ़ता है उसका क्या क्या रीज़न है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option C surface tension. Surface tension. अगर जनरली यहाँ पर एक ऑप्शन और भी हो सकता है, वह हमारा कैपिलैरिटी। कैपिलैरिटी जो कैपिलैरिटी होती है हमारी जनरली वो किस कारण होती है, वो हमारी एडहेशन और एडहेशन एंड सरफेस टेंशन की वजह से होता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन कैपिलैरिटी भी सही है, आपका ऑप्शन सरफेस टेंशन भी सही है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो हमारा surface tension of oil. Energy that is produce commercially from coal, आपको बताना है कि जो कोयले से हमारी व्यावसायिक ऊर्जा जो निकलती है या उत्पन्न होती है उसे क्या कहते हैं हम, ऑप्शन सी आपका थर्मल एनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है electromagnet is constructed constructed with which of the following. आपको बताना है जो हमारे विद्युत चुंबक होते हैं वो किससे बनाए जाते हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी सॉफ्ट आयरन। देखिए सॉफ्ट आयरन से इसलिए बनाए जाते हैं कि जब आपका इलेक्ट्रिसिटी आप बंद कर देंगे, ठीक है, तो आपकी जो मैग्नेटाइजेशन है वो भी ख़त्म हो जाएगी, इसीलिए आपके ये सॉफ्ट आयरन से बनाए जाते हैं। ये सॉफ्ट आयरन की इसमें प्रॉपर्टी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which element does not show radioactivity. आपको बताना है इनमें से रेडियो एक्टिव एलिमेंट कौन सा नहीं है। तो ये ऑप्शन सी एल्यूमिनियम। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था क्योंकि एल्यूमिनियम तो आप जनरली यूज़ करते हैं आपकी इसमें जो घरों में आप रेलिंग बनाते हैं वो भी एल्यूमिनियम की भी होती है, ठीक है। अगर वो रेडियो एक्टिव होता, पहली बात तो आपको इजीली एक्सेस नहीं होता, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स आपको नहीं मिलते हैं, ये हमारे जो साइंटिस्ट होते हैं वो लैब्स में यूज़ करते हैं। और दूसरी बात, रेडियो एक्टिव जो आपके एलिमेंट्स होते हैं वो हमारे लिए बहुत ही खतरनाक होते हैं। तो एल्यूमिनियम तो जनरली सभी यूज़ करते हैं, ठीक है, तो ये इजीली आंसर कर सकते थे। आपको बताना है आपका जो lime water becomes milky when expose to air due to the presence हो। आपको बताना है चूने का पानी जब हवा के संपर्क में आता है तो वो दूधिया हो जाता है, इसकी मौजूदगी का कारण क्या है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन Option A carbon dioxide. जब आप सी ओ टू को पास करते हैं लाइम वाटर से, ठीक है, तो ये हमारे इनसॉल्यूबल कैल्शियम कार्बोनेट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो और आपका जो चूने का रंग होता है वो आपका मिल्की कलर का हो जाता है। तो आपका option A carbon dioxide right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा commercial name of sodium bicarbonate. आपको बताना है जो हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट है उसका व्यावसायिक नाम, मतलब आप जो घरों में यूज़ करते हैं, जो हम जनरली आम भाषा में यूज़ करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन मिलता जुलता ही क्वेश्चन आपका ट्रैफिक इंस्पेक्टर में भी पूछा गया था। तो कमर्शियल नेम जो हमारा सोडियम बाई जो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट का है वो क्या है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट हमारा होता है baking soda. Option B is the right answer. और इसका जो हमारा फॉर्मूला होता है वो हमारा होता है N A H C O three, ये आप याद रख सकते हैं। और आपका जो वॉशिंग सोडा होता है वो हमारा sodium carbonate, washing soda sodium carbonate होता है। और इसका जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो है हमारा N A two C O three. Bleaching powder, bleaching powder को हम विरंजक चूर्ण भी कहते हैं, ठीक है। और इसका जो केमिक और इसे हम इसका जो केमिकल नेम है वो हमारा कैल्शियम हाइपोक्लोराइट भी कहते हैं। और इसका जो हमारा केमिकल फॉर्मूला होता है ब्लीचिंग पाउडर का वो होता है C A O C L two, ये भी आप याद रख सकते हैं। Filament of electric bulb is made of, आपको बताना है जो हमारा बिजली बल्ब का तंतु किससे बना होता है। आपने देखा होगा कि जो हमारे बल्ब होते हैं वो बहुत ही गर्म हो जाते हैं, ठीक है। तो उन्हें एक ऐसी मेटल चाहिए जो हाई टेम्परेचर को रेजिस्ट कर सके, पिघले नहीं वो, ठीक है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो हमारा डी, ऑप्शन डी टंगस्टन। ये क्वेश्चन घुमा फिरा कर हर बार या मैक्सिमम टाइम पूछा जा सकता है और पूछा भी जाता है। Which is a natural polymer, आपको बताना है कि इनमें से नेचुरल पॉलीमर कौन है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी स्टार्च। और अगर आप बात करते हैं आपके बैकेलाइट की, तो बैकेलाइट जो था हमारा ये फर्स्ट प्लास्टिक था जो हमारे सिंथेटिक कंपोनेंट से हमने एक्सट्रैक्ट किया था या बनाया था। और जो आपके बैकेलाइट की अगर हम बात करें प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस, जो हमारे पुराने टाइम के जो स्विचेस होते थे, जो बोर्ड्स होते थे, उनमें ये बैकेलाइट लगा होता था या उससे वो बने होते थे। आपकी जो वैक्यूम ट्यूब्स हो गई थी या आपकी जो रेडिएटर की कैप्स होती थी या आपके जो नॉन इंसुलेटिंग मटेरियल्स के लिए हम इसका बेस यूज़ करते हैं, या आपके जो सॉकेट्स होते थे लाइट ट्यूब्स के लिए, ये आपका बैकेलाइट से बने होते थे। अगर आप बात करें नाइलॉन की, तो नाइलॉन आपका जो है वो एक सिंथेटिक फाइबर है और इसे हम पॉलीएमाइड के ग्रुप से है ये ये भी पूछा जा सकता है। और अगर आप बात करें पॉलीथीन की तो पॉलीथीन ये पूछा जा सकता है कि पॉलीथीन है क्या, ये हमारा थर्मो सेटिंग प्लास्टिक होता है, ये आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेलिंग चेकर is also called. आपको बताना है कि स्पेलिंग चेकर को क्या कहते हैं। इसका जो राइट आंसर है option C, electronic dictionary. In word processing the ability to adjust space between two character is called. आपको बताना है वर्ड प्रोसेसिंग में दो अक्षरों के मध्य स्थान का सही करने की क्षमता को क्या कहते हैं। तो जिसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, कर्निंग, ये हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in M S Word the process of removing unwanted part of an image is called. ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि अगर आपको किसी ऐसे हिस्से को काटना है जो आपको पसंद नहीं है, आपको जिसकी नीड नहीं है, तो उसको क्या कहते हैं। देखिए कई लोग इसे कटिंग कर देते हैं कि ऑप्शन में, क्योंकि सामने दिख रहा है कि आपको कट करना ही रिमूव होता है, नहीं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो हमारा क्रॉप। ये क्वेश्चन बार बार इसीलिए पूछा जाता है क्योंकि ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन कटिंग का भी दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to apply centre alignment to a paragraph in M S Word we can press. इसका जो हमारा राइट आंसर है option A, control plus E. Control plus S से आप सेव कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस सी से आप कॉपी कर सकते हैं। Text styling feature of M S Word, आपको बताना जो एम एस वर्ड का टेक्स्ट स्टाइलिंग फीचर है उसे हम क्या कहते हैं। ये क्वेश्चन भी पहले पूछा गया और रिसेंट एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा वर्ड आर्ट। वर्ड फॉन्ट तो आप जानते ही हैं और वर्ड कलर भी जानते ही हैं। Number of letter that appears little below the normal text in M S Word is called. आपको बताना है जो एम एस वर्ड में हमारे नॉर्मल टेक्स्ट के थोड़ा नीचे कुछ अक्षर लिखे लिखे जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा सबस्क्रिप्ट। और सु, सुपरस्क्रिप्ट जैसे होते हैं, जैसे हम चार लिखें और इसके ऊपर जैसे फोर्थ लिखना हो, ये हमारा सुपरस्क्रिप्ट हो गया और सबस्क्रिप्ट जो हमारा नीचे लिखा जाए। Which can be used as a watermark in a Word document. आप बता सकते हैं कि वाटर मार्क के लिए आप क्या यूज़ कर सकते हैं। आप टेक्स्ट है, इमेज। देखिए आप वाटर मार्क यहाँ पर ये लगा है हमारा H P exam dot in, तो ये हमारा एक तरीके से तो ये टेक्स्ट है। आप फोटो भी लगा सकते हैं जैसे कई लोगों के लोगो होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है option C, both A and B. और जो ये पीडीएफ मुझे प्रोवाइड किया है ये हमारे ब्रदर हैं, इनका पेज है एच एस गुरु, फेसबुक पे आप सर्च कर सकते हैं। हमारे एग्ज़ाम से रिलेटेड बहुत सी क्वेरीज को सॉल्व करते हैं, लोगों की बहुत हेल्प कर सकते करते हैं, तो आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। और इनकी वेबसाइट है H P exam dot in इसे भी आप फॉलो कर सकते हैं, आप पीडीएफ देख सकते हैं, क्वेश्चन जो इन्होंने अपलोड किए होते हैं आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the direction of rectangular page for viewing and printing is called. आपको बताना है एक आयताकार पेज को देखने और छापने की दिशा को क्या कहते हैं। इसका जो राइट आंसर है हमारा option D orientation. We can change the thickness of a line in M S Word. आपको बताना अगर आपको लाइन की थिकनेस या आपको मोटाई चेंज करनी है तो आप कैसे चेंज कर सकते हैं। जिसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, लाइन स्टाइल में जाके ये चेंज की जा सकती है। Option D is the right answer. In which view headers and footers are visible in M S Word. M S Word के किस व्यू में हेडर और फुटर दोनों दिखाई देते हैं। इसका जो राइट आंसर है हमारा option C, print layout view. Which place in H P is known as Little Tibet. आपको बताना है लिटिल तिब्बत के नाम से किस एरिया को जाना जाता है। इसका जो राइट आंसर है हमारा option B Dharamshala. Next question है हमारा first information commissioner of HP was. आपको बताना है हमारे जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन कमिश्नर थे वो कौन थे हिमाचल के। इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा option A P S Rana. Next question है आपका कि largest artificial lake of HP. आपको बताना है जो अप्राकृतिक झील सबसे बड़ी कौन सी है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी गोविंद सागर। जो रेणुका है हमारी, ये हमारी सबसे बड़ी नेचुरल लेक है। पंडो एंड चमेरा भी हमारी ये आर्टिफिशियल लेक्स ही हैं। तो ये देखते हैं हमारा next question, which district of HP has lowest number of small scale industries. आपको बताना है इनमें से सबसे कम लघु उद्योग इकाइयाँ कहाँ पर है। इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए किन्नौर। और किन्नौर में कितनी है? 580। और अगर आप बात करें लाहौल स्पीति की, तो लाहौल स्पीति में देखिए बहुत ही करीब करीब है, लाहौल स्पीति में हमारा 581। और अगर आप बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, सबसे समटाइम ये क्वेश्चन देखिए पिछले एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि which district of HP has maximum number of small scale industries. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होना था वो था तब कांगड़ा। ये कांगड़ा में हमारी सबसे ज़्यादा स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं।
अगर हम 2012 तक की बात करें तो वहाँ पर कितनी थी? एट नाइन एट फोर, आठ हज़ार नौ सौ चौरासी। तो ये थे पार्ट टू जिसमें हमने थर्टी क्वेश्चंस और सॉल्व करे हैं। देखिए, मैं जो क्वेश्चन सॉल्व कराता हूँ इसकी एक्सप्लेनेशन इसलिए देता हूँ क्योंकि एग्जामिनर आपसे कुछ भी पूछ सकता है। अगर आप, अगर मैं भी चाह, चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ कि आपको सिर्फ आंसर बताया और नेक्स्ट क्वेश्चन कर दिया। बट ऐसा होता है अगर आपको एक थॉरो नॉलेज होगी किसी भी क्वेश्चन की, ऑप्शंस की, तो आपके लिए एग्ज़ाम में ऑप्शंस को एलिमिनेट करना भी इजी होगा। अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो वीडियो तो आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं।